हेलो फ्रेंड्स, आज 5 सितंबर है और 5 सितंबर मीन्स डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण का जन्मदिन। आज का दिन हम teachers day के नाम पे celebrate करते हैं और जैसे कि टीचर, शिक्षक, माँ साहब, मास्टर और कई अनगिनत नाम से हम टीचर को बुलाते हैं। टीचर के जो आपको पढ़ा चुका है, आज के दिन जितने भी पुराने स्टूडेंट होते हैं वो अपने टीचर को कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं और कई तो अपने टीचर को खुद जाके मिलते हैं। आज के दिन टीचर को बहुत ही अच्छा लगता है कि उनके सारे पुराने स्टूडेंट उनके साथ है। और अगर आप देखने जाओ तो आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं किसी ना किसी टीचर का शैडो आपकी पूरी लाइफ में आपके साथ रहा होता है। फ्रेंड्स, दो टाइप के टीचर होते हैं, एक होता है आइडियल टीचर और दूसरा होता है inspirational teacher. What is the ideal teacher and inspirational teacher? Ideal teacher जिसे देखते ही हमें लगता है कि नहीं, ये सर का जन्म तो टीचर बनने के लिए ही हुआ है। Well dressed, punctual, each and every time as a teacher he is a fit, वो फिट रहते हैं। और एक होते हैं इंस्पिरेशनल टीचर, जिनको देख के, जिनकी पढ़ाने की टेक्निक देख के हमें लगता है कि अगर ये इंसान टीचर बन सकता है तो हम भी टीचर बन सकते हैं और हम उनसे इंस्पायर होते रहते हैं, क्योंकि उनका सफ़र last benches to first benches होता है। मतलब कि वो कभी ना कभी फेल हुए होते हैं और कभी ना कभी टॉपर्स रहे हुए होते हैं। तो ऐसे ही टीचरों की आज हम बात करेंगे। और मैं आपको बताऊं तो जैसे कि चाणक्य, जो सब आप उनको जानते हैं, उनका एक अच्छा सा कोट्स है कि टीचर कभी साधारण नहीं होता, सर्जन और विनाश उसकी गोद में पलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आज के इस दौर में, आज के इस युग में जो समाज को बनाता है उसकी हालत सबसे खराब है। जो टीचर हमारे देश को, हमारे राष्ट्र को इंजीनियर्स देता है, teachers देता है, डॉक्टर्स देता है, चार्टर अकाउंटेंट देता है, बिजनेसमैन देता है और कई सारे अच्छे नेता भी देता है, और वही टीचर की आज समाज में हालत बहुत ही खराब है। फ्रेंड्स, आपको पता नहीं होगा, लेकिन अमेरिका जैसे डेवलप कंट्रीज जितने भी है वहां पे प्राइमरी टीचर की सैलरी सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स उनको होते हैं और हमारे देश में सबसे कम सैलरी प्राइमरी teachers की होती है। ये एक सोचने वाली बात है कि हम हमारे समाज को कहाँ ले जा रहे हैं।
अगर आप सही तरह से देखने जाओ तो आज हमें ऐसा भी देखने मिलता है कि teachers को पढ़ाने के लिए अनशन पे बैठना पड़ता है, जुलूस निकालने पड़ते हैं, गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाके कुछ बोलना पड़ता है। क्यों क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि उनको कहीं ना कहीं लगता है कि हमारे साथ न्याय नहीं हो रहा है। Sorry to say that, but हमें उनकी कदर करनी चाहिए, हमें उनकी इज्जत करनी चाहिए, हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और मजे की बात अगर मैं आपको बताऊं तो due to respect the government, लेकिन अगर आप टीचर की जॉब लेने जाओ तो आपको ग्रेजुएशन विथ बीएड चाहिए, मीन्स आप बैचलर डिग्री इन एजुकेशन होने ही चाहिए। और अगर किसी भी एजुकेशन लाइन में आपको मिनिस्टर बनना है तो वहाँ कोई एजुकेशन माय फ्रेंड्स कोई देखता नहीं है। ये हमारे देश की हालत हो रही है। लेकिन मुझे विश्वास है और मेरी एक रिक्वेस्ट है हमारे माननीय वड़ा प्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से, हमारे शिक्षण मंत्री जी से, हमारे राष्ट्रपति जी से कि आप सब मिलके कुछ ऐसा नया लॉ बनाइए, नया कायदा बनाए कि जिससे ना कि सिर्फ गवर्नमेंट teachers लेकिन प्राइवेट teachers, गवर्नमेंट teachers और उनके अलावा जो पर्सनल ट्यूशन क्लासेस करके पर्सनल बच्चों को कोचिंग देके जो अपना गुजारा चला रहे हैं, वैसे teachers जो समाज को बना रहे हैं, उनके लिए एक नया लॉ बनाया जाए, उनको कुछ बेनिफिट्स दिए जाए, उनको इनकम टैक्स में रिबेट दिए जाए, उनको अच्छी तरह से कम कागज़ों पर भी, और अगर उनकी इनकम कम है फिर भी उनको लोन दी जाए और उनके बच्चों के लिए, उनके परिवार के लिए मेडिकल और एजुकेशन हो सके तो फ्री किया। और अगर हम ऐसा कुछ कर सके तो एक दिन अच्छा होगा कि हमारी आने वाली जो पीढ़ी है वो भी सोचेगी कि हमें भी टीचर बनना है। और अगर हम उन्हें इंस्पायर कर सके तो हम पूरे समाज को इंस्पायर कर पाएंगे। माननीय मोदी सी मोदी जी के साथ मैं आपको भी एक रिक्वेस्ट करता हूं कि ये वीडियो को इतना वायरल कीजिए, इतना वायरल कीजिए कि ये वीडियो उन तक पहुंचे और मोदी जी जब ये वीडियो देखे तो वो हमारे लिए कुछ ना कुछ करे, teachers के लिए कुछ ना कुछ करे और उस दिन सही में teachers day हम celebrate कर सके और सही में हमें भी लगे कि we are proud to be an Indian and we are proud to be a teacher. Thank you. जय हिंद, जय भारत।